हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बनाएंगे आंवले का अचार। आंवले का अचार बनाना बहुत ही आसान है और आज हम इसे बिना तेल के बनाएंगे। ये इंस्टेंट अचार है, इसे आप बनाकर तुरंत भी खाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आंवला विटामिन सी से भरपूर होता है, इसलिए जब भी आंवले का सीजन आए आप उसे अपने खाने में ज़रूर शामिल करें। तो चलिए आज बहुत ही आसानी से बनाएंगे आंवले का अचार। इसके साथ ही अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। साथ ही में घंटी ज़रूर दबा दें ताकि जब भी नई रेसिपी आए आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो देखिए यहाँ पर मैंने 250 ग्राम के आसपास आंवले लिए हैं। ये ताज़े हरे आंवले हैं। इनमें अगर कोई भी आंवला ख़राब है तो उसे हटा देंगे, नहीं तो अचार जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो चलिए आंवलों को उबाल लेते हैं। आंवलों को उबाल कर या स्टीम करके भी इनको पका सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर आंवलों को उबाल रहे हैं क्योंकि उबालने में ये जल्दी नरम हो जाते हैं। तो मैंने गैस पर एक पैन चढ़ा दिया है, उसमें पानी डाला है। पानी हमें उतनी मात्रा में डालना है जितनी मात्रा में आंवले पूरी तरह से पानी में डूब जाए। इसके साथ ही इसमें आधा चम्मच हल्दी डालेंगे। हल्दी आंवलों को बहुत ही अच्छा कलर देगी। तो इनको आठ से दस मिनट के लिए उबलने के लिए रख देते हैं। तब तक हम सामग्री ले लेते हैं। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच सौंफ ली है, आधा छोटा चम्मच मेथी दाना लिया है, आधा छोटा चम्मच जीरा लिया है, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच अजवाइन और साथ ही हमें तीन छोटे चम्मच नमक लेना है। नमक की मात्रा किसी भी अचार में ज़्यादा ही पड़ती है। नमक की मात्रा यदि कम रह जाती है किसी भी अचार में तो अचार जल्दी ख़राब हो जाता है। तो चलिए मैंने गैस पर एक तवा चढ़ा दिया है। अब तवा जैसे ही गर्म हो जाता है हमें इस पर सौंफ, मेथी और जीरा डालकर भूनना है। आधे मिनट के लिए हम इनको भूनेंगे। अभी हमने मोटे मसाले डाले हैं, अजवाइन नहीं डाली है क्योंकि मसाले बहुत ही कम मात्रा में हैं और अजवाइन का दाना बहुत ही छोटा होता है। अजवाइन अगर हम इनके साथ ही डाल देंगे तो अजवाइन जल जाएगी, इसलिए पहले मोटे मसालों को भून लेते हैं। उसके बाद अजवाइन डालेंगे और आधा मिनट के लिए उसको भूनकर तुरंत ही हम किसी बर्तन में ये मसाले निकाल लेंगे क्योंकि तवा बहुत गर्म होता है और जो मसाले हम भून रहे हैं वो जल सकते हैं। इसलिए जैसे ही मसाले भुन जाएं इनको एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दीजिए। आप चाहें तो ज़्यादा मात्रा में भी मसाले भून कर रख सकते हैं और जब भी आप आंवले का अचार बनाना चाहें ये मसाले उसमें मिला दीजिए, इससे आपके समय की बचत होगी और आंवले का अचार जल्दी ही तैयार हो जाएगा। तो चलिए इन मसालों को एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इन्हें बारीक पीस लेते हैं। आठ से दस मिनट हो चुके हैं। आंवलों को देख लेते हैं कि अच्छे से नरम हुए हैं कि नहीं। यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ से देख लिया है कि अच्छे से नरम हो चुके हैं क्योंकि हम ये तुरंत खाने के लिए अचार बना रहे हैं, इसलिए हमें आंवलों को अच्छे से उबालना है। तो चलिए गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और सभी आंवलों को एक चलनी में निकाल लेते हैं जिससे पानी निकल जाए और इन्हें थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद हम इसकी कलियों को अलग कर लेंगे क्योंकि आंवले बहुत अच्छे से उबल गए हैं, इसलिए इसकी कलियां भी आसानी से अलग हो जाएंगी।
तो देखिए, आंवलों को ठंडा होने के बाद हम सारी कलियाँ निकाल लेंगे और जो गुठली वाला पार्ट है उसको हटा देंगे। आंवले की क्वांटिटी गुठली निकालने के बाद थोड़ी कम हो जाती है, इसलिए उसके हिसाब से हम नमक डालेंगे। देखिए, यहाँ पर मैंने सारी कलियों को अलग कर लिया है और हल्दी के कारण इसमें बहुत ही बढ़िया कलर आया है। अब जो हमने मसाले भून कर रखे हुए थे उनको बारीक पीस लिया है। अब इसमें ये मसाले मिला देंगे और साथ ही में इसमें आधा चम्मच मिर्च डालेंगे। मिर्च की मात्रा आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं और साथ में डालेंगे हल्दी और इसके साथ ही हम नमक डालेंगे। सारे मसालों को अच्छे से मिला देंगे। यहाँ पर हमने तेल का इस्तेमाल नहीं किया है और साथ ही हमने आंवलों को उबालकर ये अचार बनाया है, इसलिए इसकी सेल्फ लाइफ बहुत ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन आप इसे 10 से 15 दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और आराम से यूज़ कर सकते हैं। साल भर के लिए जब अचार बनाकर रखेंगे तो उसे कुछ अलग तरीके से बनाएँगे, उसकी रेसिपी भी मैं आपके साथ जल्दी शेयर कर दूँगी। और बस अचार तैयार है। थोड़ी देर इसे रखे रहने दीजिए ताकि जो आंवले हैं वो पानी छोड़ दे और ये आंवले नमीयुक्त हो जाएँगे। इसे थोड़ी देर ऐसे ही रखा रहने देंगे ताकि नमक इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। शुरू में जब हम इसे अचार को टेस्ट करेंगे तो नमक की मात्रा ज़्यादा लगेगी, लेकिन एक दो दिन बाद ये नमक बैलेंस हो जाता है और अचार का टेस्ट बहुत ही बढ़िया हो जाता है। अब इसे आप किसी भी मर्तबान में भरकर रख दीजिए और इसे 10 से 15 दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करके आराम से इस्तेमाल कीजिए। आप चाहें तो मसालों को भूनकर भी रख सकते हैं और जब भी आप अचार बनाना चाहें आंवलों को उबाल कर सीधे ही मसाला उसमें मिक्स कर दीजिए। इससे अचार बहुत जल्दी तैयार हो जाएगा और आपके समय की बचत होगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और ऐसी ही सिंपल सिंपल रेसिपी के लिए मेरे चैनल पर मेरे साथ बने रहें। Thank you for watching me.